हेलो फ्रेंड्स वंस अगें वेलकम बेक इन माई यूटूब चनल दोस्तो आज का जो वीडियो है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एक फ्रेशर लड़का जो होता है जो फ्रेशर जो अभी अभी कॉले से पास आउट हुआ है या जो पहले पास आउट हो चुका है व तो अगर इंटर्विव में जाता है तो क्या कॉमन मिस्टेक करता है जिसकी वोज़से उसकी जौब नहीं लगपाती है दोस्तो ये केवल फ्रेशर ही नहीं कई डेट सारे एक्सपिरियंस वान इयर टू इयर एक्सपिरियंस बच्चे भी ये गलतियां करते हैं तो कि देख तो सामने वालार्यजिमे डाउनलोड करता है तो देखता है कि उसका केरीर औपजट्टी इधर भागा हुआ है उपन नाम आपका अलंग भागा हुआ है आपने देखा होगा कि लाप्टॉप में जब वर्ड्वाईल में क्योंकि आपने 13 में सेव किया था सामने वाले के प तो इस तरह के किसी भी देखने के बाद उसके माइंड में निगेटिव चीज आने लग तो उसके लिए एक option आपके पास बहुत ही easy है और आपको साथ पता होगा नहीं पता है तो आप word के save as file पर जाएए जहांपे save as का option होता है जो file नाम देते हैं आप तो आप नीचे लिखा रहता है convert to तो आप नीचे PDF format दे दीजिए यह देखिए यहां पर आपको PDF format दिख रहा है तो यह PDF format में अगर आप convert करते हो तो उसका एक फायदा होता है दोस्तों कि जो आप क apply नहीं करना है दूसरी और सबसे बड़ी गलती यह करते हो दोस्तों आप लोग कि आपने लोगों को resume भेजा resume के साथ कुछ बताया नहीं अपने बारे में अपने बारे में in the sense कि आप करते क्या हो या आपने अभी पढ़ाई खदम की है आपके पास knowledge किस चीज का है आपको क कौन कौन से code आते हैं Indian standard code कौन कौन से code आते हैं या आपके पास कौन कौन से skills है तो अब दिक्कत यह हो जाती है कि आपने के पास कोई skills अगर नहीं है तो आप उहां पे mention क्या करोगे तो cover letter में आपको एक अच्छा सा format त्यार करना पड़ेगा कि हमारे पास यह degree है इस year में ह एक समस्या देखी है वो यह कि उनको बोला जाता है कि आप 16 के पास out है 18 या 19 चल रहा है आपने इससे पहले job क्यों नहीं की इसका सबसे छोटा हो सरल तरीका मैं आपके साथ बताता हूँ आपके साथ share करता हूँ अगर आप कुछ लोग क्या वो लेंगे दिमाग में चल ला होगा कि सर हमने government job की त्यारी की बहुत अच्छी बात government job की त्यारी की लेकिन इसमें काफ का failure दीख रहा है कि आपको success नहीं आप उसको mention करिए क्योंकि HR आपसे जानने वाले HR क्या काम क्या है वो आपके पूरे deep में जाके वो पूरा research करके आपके बारे में पता लगा लेती है तो आपको बोलना है आपको छोटे-छोटे courses join कर लो और बोलो कि हमने यह courses join किये थे इस बीज जिनकी हमने practice की courses चाहे तो height कर सकते हो कि मेरे career में gap क्यों था उसका सबसे बेहतरी region यह है क्योंकि girls के साथ एक फायदा होता है कि मैंने देखाया girls अगर बोल देती है कि हमारा medical issue था तो लोग asset कर लेते हैं boys के साथ उनका medical issue में क्या बोलेंगे accident हो गया है तो बोलेंगे proof दिखाओ इस तरह के कई देर स अपने इस जो career का gap है ना इसके gap को height करने की courses करो दूसरा अगर आप Fraser हैं तो आपको height करने की जरूयत ही नहीं है लेकिन आप बोलिए कि हमने time best नहीं किया जैसे ही हमने engineering complete किया हमने यह sir course join कर लिया और हमने इस पे practice किये और मेरी spirit ऐसी है यह आपका तीसरा सबसे ज़्याद mistake यह होता है कि आप जब company में जाते हो तो company की HR आपसे एक salary expectation का question पोस्ती है कि what is your salary expectation आपके दिमाग में अभी अभी आपने pass out किया है अपने engineering को तो आपके दिमाग में यह चलता है कि engineer को 25 से 30,000 रुपए तो मिलना ही चाहिए हम जी मिलना चाहिए इंजिनियर को 25 से 30,000 पर जो अभी इंडिया का scenario है इसमें आप देख रहे हैं कि हर साल कितने engineer आपके साथ निकल रहे हैं तो अगर 25 से 30,000 रुपए का अगर आप देखोगे तो आपसे कम में पैसे में काम करने के लिए बाहर लोग तयार हैं तो आपकी पूछ वहां पे कम हो जाएगी दूसरी चीज यह दोस्तो मैं अपने क्लास में भी कभी लोगों को बोलता हूँ कि अगर आप engineering में जब जाते हो वहां interview जा रहे हो और आपसे उसमें salary expedition पूछा है तो आपको सबसे अच्छा और एक answer ही देना है वो यह कि अभी मैं fraser हूँ as I am a fraser so as per your company norms आपके company का जो भी condition है उसके according मुझे पैसे आपट करिए ऐसा इसलिए बोलना है क्योंकि अभी आप कुछ सीखा नहीं है आपने सिर्फ engineering complete की है ओभी इंडिया का engineering system जिसमें मैं अगर बात करूँ इतना खराब महोल है उस syllabus का उस syllabus में यह सिखाया जाता है कि जो पूराने data है जो अभी current में नह आप पाएंगे तो यह बहुत ही मुश्किल है कुछ कंपनियां दे जेती हैं बर ज्यादा तर कंपनियां आपको इंड़ेटेंड नहीं करेंगी तो पहले आप company में entry करिए पैसे का मत पूछिए पहले काम को सीखिए जब आप काम सीखेंगे तो आपके पास बोलने के लिए रहेगा कि मैं यह काम जानता हूं सर इसलिए मुझे इतने पैसे चाहिए अभी तक आपके पास काम नहीं था जैसे कि मैं बात करूँ मैं इससे में corporate trainer हूँ तो मैं अकर corporate training के लिए फिर कहीं कैसी company में जाता हूँ तो मैं उनको बोल सकता हूं कि सर मेरे पास 13 software के knowledge हैं और 5 हम हमारे जो engineering के main subject हैं उन पर हमारा काफी अच्छा knowledge है structure का experience है हमें architecture का experience है हमें सो हमें इतना thousand रुपीज चाहिए तभी हम आपके हाँ पर continue कर पाएंगी लेकिन अगर आपने अभी कुछ सीखा नहीं आपने सिर्फ इंजिनिंग कंप्लीट किये दोस्तों तो मत बोलो मत बोलो मैं कई बार बोल चुका हूँ आपको कि आपने बोला मैं autocad तो जानता हूँ sir लेकिन जब मैं पूछता हूँ कि autocad में construction line क्या होता है autocad में xref command क्या होता है तो आपका mind blank हो जाता है इतनी चोटी चीज अगर आपको नहीं आता है इसका मलब जो आपने autocad सिखा है वो autocad बहुत ही basic label पे सिखा है वो यहां है industry यहां है फिर से बोलना चाहूँगा bridge नहीं बना है आपका bridge बनने के लिए autocad deep में सीखना पड़ेगा जिसके लिए मैं पूरी कोशिस कर रहा हूँ डेली आप देख रहे होंगे मैं series लेके आ रहा हूँ लेकिन मैं अभी और deep में लेके आने वाला हूँ beam की detailing, column की detailing, footing की detailing, staircase की detailing, slab की detailing एक एक चीज मैं आप तक लेके आने वाला हूँ तो मेरी कोशिस यह है कि आपका ये bridge maintain कर दूँ और आप interview में जाओ तो उनको बोल सको कि sir मेरे पास इस चीज का proper knowledge है अगर आप estimation के लिए जा रहे हो, सबसे पहले आप profile देखो कि किस profile के लिए जा रहे हो, उसी profile के according study करो मतलब अगर आप detailing के job के लिए जा रहे हो, आप वहाँ पर detailer बनने जा रहे हो, इसका मतलब वहाँ पर BBS की सबसे ज़्यादा जरूद पढ़ेगी BBS क्या होता है, bar bending, schedule आप अच्छे से पढ़के जाओ, BOQ, bill of quantity की बहुत ज़्यादा जरूद पढ़ने वाली है, detailing में आपको lepping, crank length, development length, chairs, extra bar, bent up bar, इन सब चीजों के बारे में deep study करके जाओ, क्योंकि वह detailing की job है लेकिन अगर मैं बात करो इस structure की, तो उसके लिए मैंने बहुत से वीडियो साब के लिए है, main रूप से मैंने चार वीडियो सीरीज दिया था आपको, जो की वह बहुत ज़्यादा informative था, उसको देख लिजेगा कि structure engineer को क्या-क्या पढ़ना चाहिए अगर मैं बात करूँ, वहाँ पे draftman की job है, आपने ITA या डिपलोमा किया है, तो आप AutoCat को ही अच्छे से पढ़के जाओ, इसके साथ area का calculation, area in the sense, 30 meter, 20 feet, आप 30 meter और 20 feet में आप confused होगे, तो आपको 30 meter feet में convert करना आपको आना चाहिए, क्योंकि अगर 10 feet by 10 feet है तो आप बोल द थोड़ा सा area के बारे में पढ़के जाए, थोड़ा सा building by log के बारे में पढ़के जाए, एक वीडियो में मैंने discuss किया था, वैसे मैं एक वीडियो separate बनाने वाला हूं building by log के, थोड़ा सा room standards के बारे में पढ़के जाए, तो draftman की job आपकी पकी है, कोई भी नहीं ले सकता है, draft क्या आप से कोई छीन नहीं सकता है दोस्तों तो इस तरीके से अगर आप architecture के लिए जा रहे हो तो आप वास्तु के बारे में पढ़ लो रैविट के बारे में पढ़ लो अर्ची के बारे में पढ़ लो जब इन सब चीजों के बारे में पढ़ के जाओगे मलग उनका जो job description थ या न तो अब उसके सामने question रहेगा कि या यह Fraser तो है लेकिन इसी knowledge तो हर चीज का है अभी तक आपके पास क्या था आप just degree लेकर जाते थे मैं आपको बता दू degree का एक रुपए नहीं मिलने वाला है आपको आपको knowledge का ही मिलेगा skills का ही मिलेगा जो skills है उसके according आपको package मिलेगा तो please आप skills को develop करो और skills के throw ही आप आगे जाओगे अब नेक्ट वीडियो बनाऊंगा जिस नेक्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से skills को develop कर सकते हो means अगर आपने देखा कि problem हमारे साथ क्या क्या थी हमारी job क्यों नहीं लग रही है अब इसके साथ आप जब देखते हो लोगों के बाद लोगों के पास देखते हो तो लोग consistency खोशते हैं कुछ लोग उनसे 20,000 रुपे देते हैं कुछ लोग 50,000 रुपे देते हैं कि मुझे job चाहिए और लोगों को freshers लोगों को बहुत सारे लोग परसान करते हैं कुछ specific websites हैं जिनसे देख सारी call आते हैं fake call आते हैं कितना पैसा दे दीजे ये कर दीजे वो सबसे अच्छा है कि आप skills अच्छे से करो इसके बाद next जो वीडियो आएगा जिस वीडियो में मैं बताऊंगा अगर आपका skills आप strong कर लिए हैं तो कि जोइन कर लिजिए वहाँ पर बहुत ही informative चीजे शेयर की जा रही है और प्लीज उसको जल्दी से जोइन कर लो और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो once again आपसे कोई फीस नहीं है सिर्फ इतनी फीस है कि आप इसको share कर दो अपने facebook और instagram या whatsapp page पे बहुत बहुत वेडियो को देखने के लिए जय है हिन दोस्तों